अगर आप झारखंड में रहते हैं तो वीडियो को पूरा देखना ज़रूर। अगर अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर भी कर देना, क्योंकि आज हम आपको झारखंड के जिलों की जनसंख्या बताएंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गढ़वा, इस जिले की टोटल जनसंख्या 15,07,000 के आसपास है। छात्र, इस जिले की टोटल जनसंख्या 11,88,000 के आसपास है। कोडरमा, इस जिले की टोटल जनसंख्या 8,16,000 के आसपास है। गिरिडीह, इस जिले की टोटल जनसंख्या 27,87,000 के आसपास है। देवघर, इस जिले की टोटल जनसंख्या 17 लाख के आसपास है। गोड्डा, इस जिले की टोटल जनसंख्या 14,97,000 के आसपास है। साहिबगंज, इस जिले की टोटल जनसंख्या 13,11,000 के आसपास है। पाकुड़, इस जिले की टोटल जनसंख्या 10,26,000 के आसपास है। धनबाद, इस जिले की टोटल जनसंख्या है 30,60,000 के आसपास है। बोकारो, इस जिले की टोटल जनसंख्या 23,51,000 के आसपास है। लोहरदगा, इस जिले की टोटल जनसंख्या 5,26,000 के आसपास है। पूर्वी सिंहभूम, इस जिले की टोटल जनसंख्या 26,15,000 के आसपास है। पलामू, इस जिले की टोटल जनसंख्या 22,11,000 के आसपास है। लातेहार, इस जिले की टोटल जनसंख्या 8,28,000 के आसपास है। हजारीबाग, इस जिले की टोटल जनसंख्या 19,17,000 के आसपास है। रामगढ़, इस जिले की टोटल जनसंख्या 10,82,000 के आसपास है। दुमका, इस जिले की टोटल जनसंख्या 15,06,000 के आसपास है। जामतारा, इस जिले की टोटल जनसंख्या 9,01,000 के आसपास है। रांची, इस जिले की टोटल जनसंख्या 33,22,000 के आसपास है। खूंटी, इस जिले की टोटल जनसंख्या 6,06,000 के आसपास है। गुमला, इस जिले की टोटल जनसंख्या 11,68,000 के आसपास है। सिमडेगा, इस जिले की टोटल जनसंख्या 6,83,000 के आसपास है। पश्चिमी सिंहभूम, इस जिले की टोटल जनसंख्या 17,12,000 के आसपास है। सरायकेल खरसावां, इस जिले की टोटल जनसंख्या 12,14,000 के आसपास है। उम्मीद है आप सब लोगों को हर रोज़ की तरह ये वीडियो भी पसंद आया होगा। अगर हाँ तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और चैनल को सब्सक्राइब भी करो। चलिए मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।